गाइस आज हम यहाँ पर करने वाले हैं S23FE का camera comparison with S21fe 5G के साथ। तो भाई S23FE के बारे में ज़्यादा बात करेंगे क्योंकि S21fe 5G के बारे में तो भाई तुम लोगों को बहुत सारा पहले से ही पता होगा, तो इसके बारे में ज़्यादा बात यहाँ पर नहीं करने वाले हैं क्योंकि हमने काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ इसकी बना रखी है। तो भाई S23FE में सबसे पहला जो इसमें बैड पॉइंट है वो है कि इसका मोर प्राइस है भाई, काफ़ी ज़्यादा प्राइस इसका रखा गया है। यहाँ पर पचास हज़ार के आसपास आपको डिस्काउंट के बाद देखने को मिलता है। ऊपर से भाई इसमें आपको बेजल्स काफ़ी ज़्यादा कर दी गई है। नो डाउट यहाँ पर जो स्क्रीन की क्वालिटी है वो बेहतर आपको देखने को मिलती है, लेकिन इसके जो बेजल्स है काफ़ी ज़्यादा है। इसमें आठ मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ, पचास मेगापिक्सल का दोस्तों कैमरा है ओ I S के साथ और बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। तो चलिए भाई सबसे पहले मैं आपको फ़ोटोज़ के सैंपल दिखाता हूँ दोनों ही फ़ोन के, फिर हम देखेंगे कौन सा फ़ोन कैसा यहाँ पर काम करता है। अगर वन एक्स की बात करूँ तो पचास मेगापिक्सल होने के बावजूद भाई जो क्वालिटी है इसकी इतनी ज़्यादा एनहांस्ड हमें देखने को नहीं मिलती है S twenty one F E से, जो यहाँ पर स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है, क्योंकि उसकी प्रोसेसिंग भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है। और बात करें अगर अल्ट्रा वाइड की तो भाई इसमें मैं डेफिनेटली बोलूँगा कि S twenty three F E भाई काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छे से कैप्चर कर लेता है फ़ोटोज़ बिना नॉइज़ के साथ। पर डे लाइट में दोनों को अगर आप कंपेयर करोगे तो ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ भाई थोड़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद टेलीफोटो लेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भाई मैं बताऊंगा आपको कि S twenty one F E यहाँ पर क्लियर विनर हो जाता है, क्योंकि इसके पास ज़्यादा कॉन्ट्रास्टी फ़ोटो हमें देखने को मिलती है थ्री एक्स मोड में, क्योंकि इसमें आपको ओ I S दिया गया है, where as S twenty three F E में कहीं भी मेंशन नहीं है कि एट एक्स में आपको ओ I S यहाँ पर दिया गया है। अगेन आप इस फोटो में देखिए, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन जो कॉन्ट्रास्ट लेवल है वो हमें S twenty one F E में बेहतर देखने को मिल जाता है। S twenty three F E की फ़ोटो हमें लेस कॉन्ट्रास्ट यहाँ पर नज़र आती है। ट्वेंटी एक्स की बात करें तो यहाँ पर भाई processing S twenty three F E में ज़्यादा अच्छे से की गई है, इसलिए ट्वेंटी एक्स की फ़ोटो मुझे थोड़ी सी बेहतर लग रही है S twenty one F E से। लेकिन थ्री एक्स की इमेज अगर आप देखोगे तो वहाँ पर मुझे S twenty one F E ज़्यादा अच्छा लगा। इसके बाद अगर मैं बात करूँ अब प्राइमरी कैमरा की, अगेन अगर आप एक क्लोज ऑब्जेक्ट की फ़ोटो लेते हो, मेरे ख्याल से S twenty three F E यहाँ पर विनर रहेगा, क्योंकि ज़्यादा अच्छे से ये फोकस कर लेता है। लेकिन अगर आप कलर्स देखो या बैकग्राउंड में डेप्थ इफेक्ट देखो तो वो दोनों ही फ़ोन ने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से किया है, लेकिन अगेन S twenty three F E की फ़ोटो यहाँ पर ज़्यादा अच्छी आई है। बात करूँ लो लाइट कंडीशन की, तो भाई लो लाइट कंडीशन में भी S twenty three F E काफ़ी अच्छा काम करता है। ऐसा नहीं S twenty one F E बुरा काम करेगा, लेकिन हाँ इसमें आपको नॉइज़ ज़्यादा देखने को मिलती है। S twenty three F E की इमेज में कम नॉइज़ आपको देखने को मिलेगी। अगर दोस्तों बात करूँ मैं ह्यूमन सब्जेक्ट की यहाँ पर, तो उसमें भी आप देख सकते हो कि S twenty one F E की इमेज आपको थोड़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी और मोर कॉन्ट्रास्ट यहाँ पर देखने को मिलेगी। वो इसलिए क्योंकि शायद यहाँ पर ओ I S का सपोर्ट हमें देखने को मिलता है, where as S twenty three F E में हमें वो देखने को नहीं मिलता है।
तो अब भाई बात करें अल्ट्रा वाइड की यहाँ पर तो अगेन भाई अल्ट्रा वाइड में बिल्कुल सेम रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं कि कोई ज़्यादा अच्छी इमेज ले रहा है, लेकिन फिर भी भाई नॉइज़ आपको ज़्यादा देखने को मिलती है एस ट्वेंटी वन एफ के कैमरे में where as S twenty three F यहाँ पर नॉइज़ काफ़ी अच्छे से कंट्रोल कर लेता है और जो यहाँ पर कलर्स है मुझे ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं एस ट्वेंटी थ्री एफ में। तो दोस्तों अगर मैं वीडियो क्वालिटी की बात करूँ अब तो एस ट्वेंटी थ्री एफ के पास भाई यहाँ पर एज है, क्योंकि इसमें एट के वीडियो रिकॉर्डिंग हो सकती है ट्वेंटी फ्रेम पर सेकेंड तक, तो भाई यहाँ पर तो ये एज ले लेता है। लेकिन हम दोस्तों जो कंपेयर करेंगे वो करेंगे यहाँ पर full H D sixty frame per second पर, क्योंकि हमारा जो एडिटिंग वाला सॉफ्टवेयर भाई इतना ही वो यहाँ पर मैक्सिमम सपोर्ट करता है। तो भाई इसके लिए हम सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कितनी सारी ऑप्शन है डिफरेंस के लिए। तो ऑप्शंस ऑलमोस्ट सेम है दोनों ही फ़ोन में, आपको एस ट्वेंटी वन एफ में भी यही सारी देखने को मिलती है। तो भाई अब मैं क्या करूँगा कि दोनों ही फ़ोन से आपको मैं वीडियो दिखाऊंगा और आप लोग दोस्तों देख सकते हैं अपने हिसाब से कि कौन सी वीडियो आपको ज़्यादा अच्छी लगी।
तो भाई ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है इन दोनों के बैक कैमरे से। एस ट्वेंटी थ्री एफ में पचास मेगा पिक्सल का बैक कैमरा है और एस ट्वेंटी वन एफ में बारह मेगा पिक्सल का है। तो full H D sixty frame per second पर अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। स्टेबलाइजेशन दोनों ही फ़ोन में दोस्तों ऑन है यहाँ पर, और एक एक करके मैं अभी दोनों ही फ़ोन की आपको यहाँ पर साउंड चेक करवा दूंगा। लेकिन अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ भाई, सिमिलर सी क्वालिटी आपको दोनों ही फ़ोन से देखने को मिलेगी। ऐसे नहीं है कि पचास mega pixel S twenty three F E में है तो आपको कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा क्वालिटी देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट आप देख सकते हो कलर्स वगैरह सेम है। बस मुझे थोड़ा सा लगता है कि भाई एक्सपोजर की जो एडजस्टमेंट है यहाँ पर वो थोड़ा सा हाईलाइटेड करता है एस ट्वेंटी थ्री एफ ई, और एस ट्वेंटी वन एफ ई में थोड़ा हमें डार्क शेडोज़ ज़्यादा देखने को मिलती है। ज़्यादा मतलब आप कंपेयर कर सकते हो जब आपके पास दोनों फ़ोन हो, अदरवाइज़ इतना ज़्यादा डिफरेंस कोई हमें देखने को नहीं मिलता है। और जब सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड पर हम वीडियो शूट कर रहे होते हैं तो हम यहाँ पर जूम नहीं कर सकते दोनों ही फ़ोन में, मतलब कैमरा शिफ्ट नहीं कर सकते थ्री एक्स तक, लेकिन हम इसी कैमरे को यहाँ पर जूम कर सकते हैं भाई। और मेरे ख्याल से अगर आप फोर एक्स तक जूम करोगे तो आपको ठीक ठाक सी क्वालिटी देखने को मिलती है और स्टेबलाइजेशन भी हमें ठीक ही देखने को मिल रही है फोर एक्स पे। बाकी दोस्तों आप वीडियो क्वालिटी देख सकते हो दोनों ही फ़ोन के कैमरे से कैसे आपको देखने को मिल रही है। दोस्तों अगर इन दोनों ही फ़ोन के कैमरे से आपको आ, कैमरा में स्विच करना है और अल्ट्रा वाइड और थ्री एक्स पर यहाँ पर वीडियोस रिकॉर्ड करनी है तो आपको दोस्तों सिंपली यहाँ पर फुल एच डी थर्टी पर वीडियो रिकॉर्ड करनी है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अभी स्विच किया ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स पर और आप देख सकते हैं क्वालिटी भाई काफ़ी शानदार दोनों ही फ़ोन से आपको देखने को मिलती है। भाई एस ट्वेंटी थ्री एफ ई काफ़ी ज़्यादा महंगा है, यहाँ पर ऑलमोस्ट बीस हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पर कॉस्ट उसकी महंगी पड़ती है अगर आप एस ट्वेंटी वन एफ ई के मुकाबले देखो। लेकिन अगर हम क्वालिटी की बात करें तो थ्री एक्स पे आप देख सकते हो भाई दोनों ही फ़ोन से कुछ इस तरीके की क्वालिटी देखने को मिलती है। आई थिंक यार स्टेबलाइजेशन के मामले में तो दोनों ही फ़ोन सिमिलर से, थोड़ा एस ट्वेंटी थ्री एफ ई मुझे बेटर लगा थ्री एक्स पे। लेकिन अगर मैं बात करूँ क्वालिटी की तो मेरे ख्याल से भाई एस ट्वेंटी वन एफ ई का जो थ्री एक्स कैमरा है वो ज़्यादा अच्छा है। फिर हम थ्री एक्स से सीधा स्विच कर सकते हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स में, और ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स में दोस्तों दोनों की क्वालिटी ऑलमोस्ट सिमिलर सी है, क्योंकि बारह मेगापिक्सल का सेम सेंसर यूज़ किया गया है, तो आपको मेजर डिफरेंस यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा।
बाकी आप स्टेबलाइजेशन दोस्तों देख सकते हैं, मैं इस टाइम भाग रहा हूँ तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि भाई किस तरीके की क्वालिटी दोनों ही फ़ोन में हमें देखने को मिलती है।
तो भाई दोनों ही फ़ोन के फ्रंट कैमरा से यहाँ पर आप स्लो मोशन वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। और जो मैंने डिफरेंस देखा है कि इसमें वो ये था कि भाई जो S twenty three F E है उसमें आपको थोड़ी डार्कर सी वीडियोस देखने को मिलेगी फ्रंट कैमरा से, और ये आपको दोस्तों लास्ट तक अभी पता लग जाएगा। मतलब थोड़ा S twenty one F E brighter side में आपको लगेगा और S twenty three F E हमें थोड़ा डार्कर साइड पे लगेगा, मतलब कॉन्ट्रास्ट ही थोड़ी आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी दोस्तों अभी आप आगे देखिए।
तो दोस्तों जो अभी आप वीडियोस देख रहे हो ये दोनों फ्रंट कैमरा से बन रही है। आपको राइट साइड में दिख रहा होगा भाई S twenty three F E और लेफ़्ट साइड में आपको S twenty one F E दिख रहा होगा। और आप देख सकते हैं बिल्कुल सूरज मेरे पीछे इस टाइम, और कैसी क्वालिटी हमें देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट फुल एच डी सिक्सटी में मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ और भाई थोड़ा बहुत क्रॉप हो जाती है वीडियो क्योंकि स्टेबलाइजेशन ऑन कर रखी है मैंने। और दोनों ही फ़ोन से दोस्तों आप ऑलमोस्ट सिमिलर सी वीडियो क्वालिटी की आउटपुट निकाल सकते हो, इनका जो वीडियोस का आउटपुट है। बाकी सकते हो भाई किस तरीके की क्वालिटी हमें देखने को मिलती है।
तो भाई दोनों ही फ़ोन के फ्रंट कैमरा यहाँ पर सपोर्ट करते हैं पोर्ट्रेट वीडियो, लेकिन इसमें आपको ई I S तो देखने को नहीं मिलता, इसलिए थोड़ी स्टेबलाइजेशन आपको दोनों ही फ़ोन में बेकार देखने को मिलेगी। और बैक कैमरे से भी आप बना सकते हो। बस दोस्तों डिफरेंस वही है, एस ट्वेंटी थ्री एफ ई आपको थोड़ा सा यहाँ पर डार्कर साइड पर लगेगा और एस ट्वेंटी वन एफ ई यहाँ पर ब्राइट साइड पर। बात करें दोस्तों यहाँ पर नाइट क्वालिटी की, तो भाई एस ट्वेंटी थ्री एफ ई एक नया फ़ोन होने के साथ साथ बेटर प्रोसेसर होने के साथ साथ यहाँ पर भाई जो इसकी नॉइज़ को रिड्यूस करने की काबिलियत है वो भी यहाँ पर ज़्यादा है। आप देख सकते हैं एस ट्वेंटी वन एफ ई में नॉइज़ यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी एस ट्वेंटी थ्री एफ ई के मुकाबले। वेयर एज बात करें अल्ट्रा वाइड शॉट में, तो भाई वहाँ भी मुझे यही रिजल्ट देखने को मिला। जो इसकी दोस्तों आफ्टर ट्यूनिंग की गई है एस ट्वेंटी थ्री एफ ई में वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। वेयर एज जो आपको क्वालिटी है वो तो भाई सेम देखने को मिलेगी, लेकिन जो नॉइज़ है वो ज़्यादा है एस ट्वेंटी वन एफ ई के कैमरे में। अब देखिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर नाइट मोड की, तो एस ट्वेंटी थ्री एफ ई यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ब्राइट इमेजेस ले सकता है क्योंकि इसका शटर काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक ओपन रहता है। वहीं एस ट्वेंटी वन एफ ई दोस्तों आपको यहाँ पर क्लियर इमेज तो देगा, लेकिन नॉइज़ फिर भी दोस्तों इसमें आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी एस ट्वेंटी थ्री एफ ई के मुकाबले। अब देखिए दोस्तों बात करें अल्ट्रा वाइड शॉट की, तो अल्ट्रा वाइड शॉट में भी सेम रीज़न है भाई। एस ट्वेंटी थ्री एफ ई यहाँ पर थोड़े से आपको लग रहा होगा भाई कलर्स भी ज़्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं एस ट्वेंटी वन एफ ई के मुकाबले, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत ही माइनर सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। अब बात करें सेल्फी की यहाँ पर, तो भाई एस ट्वेंटी थ्री एफ ई में आपको दस मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, एस ट्वेंटी वन एफ ई में बत्तीस की। बस वही फ़र्क है दोस्तों, जूम करने पर आपको एस ट्वेंटी वन एफ ई की इमेज ज़्यादा अच्छी लगेगी, where as S twenty three F E में क्वालिटी आपको थोड़ी सी डाउनग्रेड होती हुई दिखेगी। बात करें पोर्ट्रेट शॉट की, तो भाई पोर्ट्रेट शॉट में भाई अगेन यहाँ पर एस ट्वेंटी वन एफ ई की मुझे सेल्फी बेहतर लगी एस ट्वेंटी थ्री एफ ई से। ऐसा नहीं है कि दोनों की बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन आपको भाई लगेगा कहीं ना कहीं कि ज़्यादा मेगापिक्सल होने की वजह से आपको जो क्वालिटी है वो ज़्यादा बेहतर देखने को मिलती है।
तो भाई नाइट मोड की अगर मैं बात करूँ तो नाइट मोड में भी यहाँ पर S twenty three F E की जो इमेज है वो हमें उतनी ज़्यादा अच्छी देखने को नहीं मिलती है जितनी कि S twenty one F E की, क्योंकि भाई S twenty one F E में आपको ज़्यादा बेहतर सेंसर देखने को मिलता है। तो भाई इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।